नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे SVC Classes Tech में। आज हम पढ़ने वाले हैं class 10 science chapter number second, that is the periodic classification of element. और ये इस चैप्टर का फर्स्ट video है और यहाँ पर हम देखने वाले हैं dobereiner triads के बारे में। एकदम बढ़िया से और अच्छी तरीके से हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा और इस video को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे इस video को। और सबसे पहले देखो बच्चों, हम व्हाट्सएप पर अवेलेबल हैं, टेलीग्राम पर अवेलेबल हैं, Instagram पर अवेलेबल हैं, Twitter पर अवेलेबल हैं। सो जहां पर जाकर आप हमें फॉलो कर सकते हैं और हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। ओके बच्चों, चलो यहाँ पर देखो बच्चों, हमारा चैप्टर स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर हमें क्या न्यू रिकॉल में कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, उनके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। सो बच्चों यहाँ पर देखो पहला क्वेश्चन है, what are the types of matter, यानी matter के कौन कौन से यहाँ पर टाइप है। सो देखो बच्चों, solid, liquid, gas and plasma, ये तो टाइप हो गए किसके, matter के। अब देखो ये तो टाइप हो गए स्टेट के अनुसार, यानी वो कौन से स्टेट में अवेलेबल है, सॉलिड में है, लिक्विड में है, गैस में है या फिर प्लाज्मा में है। ठीक है, ये तो हो गया। अब आप कहेंगे सर matter क्या होता है? matter का मतलब होता है anything that has a mass and occupy the space. ऐसी चीज जिसे मास है और जगह लगती है, स्पेस लगती है, so that is called the matter. ठीक है, तो जनरली हम उसे सॉलिड, लिक्विड, गैस कह सकते हैं उसके टाइप। ठीक है, और तरीके से हम उसे क्लासिफाइड कर सकते हैं, that is the element, compound and mixture. तो एलिमेंट, कंपाउंड, मिक्सचर क्या होता है मैं आपको इसके बारे में बाद में डिटेल में आपको बता दूंगा। ठीक है, हम हमारे थर्ड वाले चैप्टर में। ओके, इतना आप यहाँ पर याद रखो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the type of the elements. Element के कौन कौन से टाइप है बच्चों? सो देखो जो एलिमेंट होते हैं उनके टाइप होते हैं metal, non metal and metalloid, ये जनरल टाइप है। तो देखो बच्चों, जो मेटल सबसे पहले डिस्कवर हुए थे तो वहां पर हम क्या कर, करते थे जनरली उसे उसके प्रॉपर्टीज के आधार पर उसे हम क्लासिफाइड करते थे। ठीक है, टाइप उसके हम गिराते थे। ठीक है, लेकिन जनरली वहां पर क्या था, हमें दो ही प्रॉपर्टीज पता थी, एक मेटल और दूसरी नॉन मेटल। ठीक है, कोर्स ऑफ द टाइम, यानी टाइम के साथ हमें तीसरी प्रॉपर्टी भी पता चल गई, दैट इज द मेटलॉइड। तो एलिमेंट जो होते हैं ना, जनरली हम उन्हें तीन टाइप में डिवाइड करते हैं, मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड के बारे में। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। उसके बाद देखो, what are the smallest particle of the matter called, यानी matter का स्मॉलेस्ट पार्टिकल कौन सा होता है उसे हम क्या कहते हैं। तो देखो बच्चों, जो matter का स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है दैट इज द एटम, उसे क्या कहते हैं हम, एटम कहते हैं। यानी देखो जिस तरीके से हमारी बॉडी सेल से बनी हुई है, आपको पता है हमारी बॉडी है ये सेल से बनी हुई है, तो उसी तरीके से जो matter है वो एटम से बना हुआ होता है। ठीक है, एटम से। अब एटम को ना हम डिवाइड कर सकते हैं ना उसे कुछ कर सकते हैं। आपको पता होगा matter is the smallest unit of the atom is the smallest unit of the matter, ठीक है। ये सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है matter का, ये आपको यहाँ पर याद रखना होगा। ओके, चलो अब यहाँ पर हम जानेंगे कि क्लासिफिकेशन असल में होता क्या है, ठीक है। असल में क्लासिफिकेशन होता क्या है और जानेंगे कि क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट क्या होता है। देखो, ग्रुपिंग और sorting of the element based on their similarities and differences. देखो क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है कि ग्रुप करना, उसे सॉर्ट करना, ठीक है, on the basis of their similarities and differences. Similarities and differences के बेसिस पर uh, uh, उसका हम ग्रुप करते हैं, उसे हम सॉर्ट करते हैं, इसे कहते हैं बेटा क्लासिफिकेशन, ठीक है। अब एलिमेंट के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा, ग्रुपिंग और sorting of the element based on their similarities and differences. यहाँ पर क्या करते हैं हम उसके सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस के आधार पर उसके ग्रुप बनाते हैं, उसे सॉर्टिंग करते हैं। इसी को ही हम क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशन कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, क्लासिफिकेशन कहते हैं। देखो, it makes their study much easy. अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हम क्लासिफिकेशन क्यों करते हैं, क्या जरूरत है क्लासिफिकेशन की? तो बेटा जरूरत इसलिए है क्योंकि हमें it makes their study much easy. हम क्या कर सकते हैं, उसकी स्टडी इजीली कर सकते हैं। सो, मान लीजिए आपके पास थाउजेंड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ चीजें हैं, ठीक है। uh, मान लेते हैं आपके पास thousands of thousands of element है, ठीक है। अब एलिमेंट तो एक से एक सौ अठारह है, लेकिन हम मान लेते हैं कि आपको पास बहुत सारे एलिमेंट है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ढेर सारे एलिमेंट है। तो मुझे बताओ क्या आप हर एक एलिमेंट की स्टडी वहां पर करोगे क्या? हर एक एलिमेंट की स्टडी आप वहां पर करोगे क्या? नहीं ना। तो आप क्या करोगे, उन्हें सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस के आधार पर अलग अलग करोगे, ठीक है, ग्रुप बनाओगे। तो उस ग्रुप की जब आप स्टडी करोगे तो आपको उन सारे एलिमेंट के बारे में पता चल जाएगा। तो हमें क्या होता है, जब हम स्टडी करते हैं तो वो थोड़ा सा हमें इजी जाता है। So that's why we make the group and sort them. Okay, चलो अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं periodic classification of element के बारे में। यानी जो एलिमेंट है ना, इससे हमने किस तरीके से क्लासिफाइड किया है एलिमेंट को, ठीक है। और साइंटिस्ट का नाम क्या है उसके बारे में भी हम यहाँ पर जानने वाले हैं। थोड़ा सा यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक है, ठीक है, इस तरीके चाहिए ट्राइड्स। ओके चलो देखो अब यहाँ पर किस किस ने क्लासिफाइड किया और उसको नाम क्या था, ठीक है। पहला क्लासिफिकेशन हुआ था, उसे नाम दिया था हमने dobereiner triads, ये डोबेराइनर ने क्लासिफाइड किया था। उसके बाद न्यूलैंड ने किया था, newland law of octaves उसे हम कहते हैं। उसके बाद मेंडेलीव्स ने किया था, उसे हम मेंडेलीव्स लॉ कहते हैं। इन तीनों लॉ के बारे में मैं आपको बाद में बता ही दूंगा, ठीक है। इनिशियली आप इतना ही याद रखो उसके बारे में, ठीक है। अब देखो बच्चों, आज तक, ठीक है, आज तक यानी जब तक मैं video बना रहा हूं तब तक 118 एलिमेंट हमें पता है। इस दुनिया को कितने एलिमेंट पता है, 118 एलिमेंट, ठीक है।
अब बात करते हैं हम 1800 में, 1800 में यानी हम यहाँ पर क्या करेंगे, 200 साल पीछे चले जाएंगे। सो वहां पर क्या होता था, वहां पर सिर्फ 30 एलिमेंट ही पता थे। कितने एलिमेंट पता थे 1800 में? सिर्फ 30 एलिमेंट ही पता थे, ठीक है। और, अ, टाइम के साथ और एलिमेंट यहाँ पर पता चलते गए और एलिमेंट वहां पर डिस्कवर होते गए in the course of time, ठीक है। सो वहां पर क्या होता था, साइंटिस्ट ने और इंफॉर्मेशन गैदर की, साइंटिस्ट ने एलिमेंट के बारे में, ठीक है, और उन्हें क्लासीफाई करना स्टार्ट कर दिया। देखो 30 एलिमेंट थे तो वहां पर उन्हें उतनी डिफिकल्टीज नहीं गई थी, लेकिन जैसे जैसे एलिमेंट वहां पर डिस्कवर हो रहे थे तब उन्होंने उस एलिमेंट के बारे में और पढ़ा और उसके बाद उन्होंने उसे क्लासीफाइड करना स्टार्ट कर दिया। यानी किस तरीके से हम क्लासीफाइड कर सकते हैं, किस तरीके से हम उनके ग्रुप बना सकते हैं, इसके बारे में साइंटिस्ट वहां पर सोच रहे थे, ठीक है। अब इनिशियली उन्होंने क्या किया कि जो एलिमेंट थे उसे दो ग्रुप में उन्हें डिवाइड कर दिया, दो ग्रुप में उसे क्लासीफाइड कर दिया। अब दो ग्रुप कौन से थे, तो एक था मेटल और दूसरा था नॉन मेटल। यानी इनिशियली साइंटिस्ट ने क्या किया, जो एलिमेंट थे उन्हें दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया, metal and non metal, in the course of time, ठीक है। In the course of time वहां पर क्या हुआ बेटा, एक और ग्रुप पता चल गया और एक प्रॉपर्टी उन्हें पता चल गई, that is the metalloid. क्या होती है? मेटलॉइड। अब मेटलॉइड क्या होता है, देखो मेटल और नॉन मेटल के बीच में जो एलिमेंट होते हैं उसे मेटलॉइड कहते हैं, ठीक है। अगर आप periodic table देखा होगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। मेटल और नॉन मेटल के बीच में मेटलॉइड होते हैं और मेटल नॉन मेटल के प्रॉपर्टीज मेटलॉइड में होते हैं, दोनों के भी प्रॉपर्टीज, अ, उसमें, अ, होती है। So that's why it is called the metalloid, ठीक है। बाद में आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। अब देखो एलिमेंट तो यहाँ पर डिस्कवर हो चुके थे, अब वहां पर आ गए थे हमारे एक साइंटिस्ट जिनका नाम था डोबेराइनर। साइंटिस्ट का नाम क्या था? डोबेराइनर। अब डोबेराइनर ने क्या किया, एक इस तरीके से उन्होंने एक ट्राइड्स बनाए कि जिसके हिसाब से उन्होंने एलिमेंट को क्लासीफाई करना स्टार्ट कर दिया। अभी ट्राइड्स क्या थे इसके बारे में यहाँ पर हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। देखो Dobereiner suggested that the properties of the element are related to their atomic masses. अब डोबेराइनर ने क्या कहा कि जो किसी भी एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज होती है ना, किसी भी एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज होती है ना, ये रिलेटेड होती है टू देयर एटॉमिक मासेस, उसके एटॉमिक मास से रिलेटेड होती है। लेकिन एक्चुअल में ये सही नहीं था। अगर हम बात करते हैं मॉडर्न periodic table में, तो यहाँ पर जो मॉडर्न periodic table अरेंज किया गया है वो किया गया है एटॉमिक नंबर के आधार पर। यानी जो एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज होती है डिपेंड करती है एटॉमिक नंबर पर, नॉट द एटॉमिक मासेस, ठीक है। लेकिन वहां पर साइंटिस्ट को पता नहीं था एटॉमिक नंबर के बारे में, उन्होंने, उन्हें तब पता नहीं था एटॉमिक नंबर क्या होता है, एटम के अंदर क्या होता है, ये चीजें उन्हें पता नहीं थी। तो दैट्स वाई उन्होंने क्या किया, इनिशियली उनके पास जो इंफॉर्मेशन थी इनिशियली वहां पर उसके बेसिस पर उन्होंने क्या किया, एलिमेंट को क्लासिफाइड करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। और उसी के हिसाब से उन्होंने बताया कि जो एलिमेंट होते हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज होती है ये रिलेटेड होती है टू देयर एटॉमिक मासेस के आधार पर, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, अब देखो, ये classify the existing element in a tabular form by placing the three element having a similar chemical properties in a group called the triads, ठीक है। एक मिनट, थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गया। देखो क्या हो गया, अब उन्होंने क्या किया, सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज के आधार पर इन्होंने देखा कि तीन एलिमेंट उन्होंने उठाए, ठीक है, और उन्होंने देखा कि उन तीन एलिमेंट में केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, इन तीनों में केमिकल प्रॉपर्टी सेम है। उन्होंने इस तरीके से वहाँ पर अरेंज किया, ठीक है। मान लीजिए उन्होंने तीन एलिमेंट ले लिए, ए, बी और सी, तीनों की जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो तो सेम है, ठीक है। और उन्होंने क्या किया, इन तीनों को उसके एटॉमिक मासेस के आधार पर उन्हें अरेंज किया इन इंक्रीजिंग ऑर्डर। देखो उन्होंने क्या किया, in each triads the element were placed according to the increasing order of their atomic masses. अब उन्होंने क्या किया, उस एलिमेंट को increasing order their atomic masses के आधार पर उन्होंने इंक्रीज किया। मतलब अगर इसका एटॉमिक मास अगर वन होगा तो पहले होगा, बी का अगर टू होगा तो यहाँ पर होगा, या सी का अगर थ्री होगा तो कुछ इस तरीके से, यानी increasing order of their atomic masses, इसके हिसाब से उन्होंने सारे एलिमेंट को वहाँ पर अरेंज किया। उन्होंने तीन तीन का ग्रुप किया यहाँ पर, ठीक है। और उन्होंने क्या कहा है यहाँ पर देखो, the atomic mass of the middle element in each triads was approximately equal to the mean of the atomic masses of the other two element. उन्होंने ये, ये यहाँ पर कहा कि जो दो एलिमेंट है, पहले वाला और लास्ट वाला, ठीक है, इन दोनों का जो भी मीन होगा, एटॉमिक मासेस का जो मीन होगा, मतलब जो भी एवरेज होगा, वो बीच वाले एलिमेंट इतना होगा। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? उन्होंने क्या, क्या किया, देखो उन्होंने पहले तीन एलिमेंट लिए ए बी सी, इन तीनों की केमिकल प्रॉपर्टी सेम है। तो उन्होंने क्या कहा कि जो पहला एलिमेंट है और जो तीसरा एलिमेंट है, इन दोनों का अगर आप मीन निकालोगे, एवरेज निकालोगे ऑफ द एटॉमिक मास, तो ये किसके बराबर होगा, वो बीच वाले एलिमेंट के बराबर होगा, ठीक है। तो इसी को हम कहते हैं डोबेराइनर ट्राइड्स, इसी को क्या कहते हैं हम, डोबेराइनर ट्राइड्स कहते हैं। अब किस तरीके से हुआ है मैं यहाँ पर आपको एक बार दिखा देता हूं। देखो यहाँ पर मैंने तीन एलिमेंट ले लिए हैं, कौन कौन से ले लिए हैं, लिथियम, सोडियम और उसके बाद पोटेशियम। ये तीन एलिमेंट मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। तो देखो एटॉमिक मास कितना है, लिथियम का 6.9 है, सोडियम का कितना है 23 है, और पोटेशियम का कितना है थर्टी नाइन पॉइंट वन है, ठीक है। उन्होंने क्या कहा कि अगर हम इन दोनों की अगर एडिशन करेंगे और इसका एवरेज निकालेंगे, ठीक है, दोनों का एवरेज निकालो, मतलब यहाँ पर क्या होगा, 6.9 प्लस 39.1 अपॉन अपॉन टू, एवरेज निकालना है ना, मीन निकालना है, टू से डिवाइड करो, कितना आएगा भाई ये देखो, ये आएगा नाइन मतलब फोर्टी, मतलब ये लगभग आ जाएगा बच्चों 46 के आसपास, ठीक है, 46 के आसपास आ जाएगा। टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 23 आएगा, ठीक है। यानी देखो लिथियम का और पोटेशियम का जो भी एवरेज आ चुका है वो आ चुका है 23। अब देखो जो बीच वाला एलिमेंट है उसका नाम क्या है, सोडियम। तो सोडियम का एटॉमिक मास कितना है, 23, यानी इन दोनों के एवरेज के बराबर हो गया। तो इसका मतलब ये क्या है, ये डोबेराइनर ट्राइड्स है, ठीक है, ये डोबेराइनर ट्राइड्स है। चलो और कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पर मैंने आपको पहले वाला तो एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। उसके बाद चलो कैल्शियम का कितना है एटॉमिक मास, फोर्टी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखो बेरियम का कितना है, तो बेरियम का है 137.3। सो देखो तो हमें क्या करना है, जो बीच वाला एलिमेंट है वो कौन सा है, स्ट्रोंटियम है। तो स्ट्रोंटियम का एटॉमिक मास कितना है यहाँ पर आपको पता होगा, स्ट्रोंटियम का एटॉमिक मास है 87.6। तो क्या करेंगे, इन दोनों का एवरेज निकालेंगे, पहले वाला और थर्ड वाला कितना आएगा, दोनों का एवरेज निकालेंगे तो ये आएगा 88.7, 88.7। तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि 88.7 लगभग किसके बराबर है, 87 के बराबर है ना, आसपास ये। तो इसका मतलब ये क्या करेगा, डोबेराइनर ट्रेड्स है, ये भी डोबेराइनर ट्रेड्स है। तो यहाँ पर आप उसी तरीके से कर सकते हो, जो पहले वाला एलिमेंट है और जो थर्ड वाला है दोनों की, दोनों का एवरेज निकालो। देखो बीच वाले एलिमेंट इसका है क्या, तो बिल्कुल है। तो यहाँ पर देखो कितना आ गया है, 79.7, 79.9 है, ठीक है, ब्रोमीन का एटॉमिक मास, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर एवरेज कितना आ गया है, मीन कितना आ गया 81, तो लगभग सेम है, लगभग सेम है ना, पॉइंट का तो डिफरेंस है। तो इसका मतलब ये भी क्या है, डोबेराइनर ट्राइड्स है, ठीक है बच्चों। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि डोबेराइनर ट्राइड्स क्या था और किस तरीके से हम इसे यहाँ पर देखते हैं, किस तरीके से हम इसे यहाँ पर पढ़ते हैं। आई होप आपको सारी चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, एक बार मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट वाले video में हम पढ़ने वाले हैं newlands law of octaves, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। आपको अगर ऐसी video देखने हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस video को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you to watch this session. Good bye, take care and God bless all of you.